खेसरिया की बेटी सफनों में आती है कि आप पार सफलता के बाद पंकल सिंग का एक और विवादित गाना रिलीज किया गया है जिसके वज़े से विवाद बढ़ने की अशंका बढ़ते जा रही है और वो गाना का नाम है दोस्तों इस गाने के बारे में आखरिये बात करेंगे लेकिन सबसे पहले रूट कॉज यानि कि इसके जर के बारे में जानते हैं और आप जैसा कि जानते हैं इस वीडियो में जो भी बाते होती है वो फैक्ट के साथ बाते होती है तो आईए वीडियो को सुरू करते हैं अब सवाल ये कि खेसारी लाल यादों पे इतने जाता गाना बन क्यों रहे हैं और मिलियंज का भी आकड़ा पार कर जा रहा है आपको पता है ये सारी बाते खेसारी लाल यादों के लोगों ने खुद गई थी कि आप गाना बनाओ अब पंकर सिंग ने क्या गाना गया था खिस पर या क्यों बहटी सा पहना माने या वह खैर यह गाने पर विवाद हुआ उसने माफिग माग लिया लेकिन माफिग मागने के बाद बीवेक सिंग और अकलीश का से पता उसे जाए क्या कहें तो क्या होगा लोग गाना बना रहे हैं अब पंकर सिंग को नो फरक पड़ता है कि हाँ नहीं गाना गाए और लोग क्या फरक पड़ता है भाई उसको तो आद के कहे अनुसार मिलियन तो पहुंचाना ही है और वोग पहुंचा भी रहे हैं तो इसमें अब कैसी सर्द अगर हम कि क्यों आप भोजबूर फ्ल्म इंडेश्टरी में डिवाद कर रहे हैं कि उन्होंने पता है मुझे क्या कई उन्होंने कहा कि खेसारी लाल यादव कही बातों को हम लोग मान रहे हैं खेसारी कुछ साल पहले ऐसा कहा था में खुब्सूरत चीद को कौन छेड़ना नहीं चा थोड़ा हम लोगी गाना गात दे रहे हैं और पूराने बातों को याद करवाने की कुछिस कर रहे हैं तो फिर वहां मेरा मुह बंद हो गया मैं इतना अच्छा सपोर्टर था खेसारी लाल यादो का जंडा लेके गया था उसके सामने की जंडा का डंडा निकाल के चार-पां सिंग दिनेश लाल यादोने रहुआ तीनों लोगों की बेटी पे बहन पे गाना रिलिज कर रहे हैं इसका जड़ कौन है यह जानने के लिए हमने थोड़ा रिसर्च किया रिसर्च में पाया कि बहुत सारे लोगों से हमने एक सवाल पूछा कि क्या आपने खृतियाद्व लोगों का आपने गाना सुना था अगर वो घाना जादा से जादा जाता तो 10,000 से 1,000,000 व्यूज तक जयाता मामला वहीं खत्म हो जाता और 1,000,005 लोगों का कोई अस्थित्व नहीं है मतलब समझे कि 70-80,000 लोग तो यही समझते कि फाल्तु गायक है इसको छोड़ो वाइट करो बड़ा बड़ा सूपर इस्टार है सब को ही गाता है और इसी वज़ा से सिलसिला आगे बढ़ते रहा है आप कमेंट में जरूर बताइएगा कि क्या आपने इस बिवाद से पहले खेसारी लाल यादव के बेटी पे जो ये गाना रिलीज हुआ है खेसारीया की बेटी सपनवा में आती है क्या आपने ये सुना था अब फाइनल डिसकसन गाना के उपर पंकर सिंग ने ये गाना नहीं गाया है आप एक दरसक हैं आप एक ओडियन्स हैं और आपको ये बाते समझनी चाहिए कि कौन ओडियन्स क्या कर रहा है अब इतना ज़्यादा बिवाद हुआ पंकर सिंग ने माफी मंगा तो आप सोच भी कैसे सकते हैं कि पंकर सिंग ने इस गाने को गाया होगा आप जैसे लोग इस गाने को सुन रहे हैं और देर मिलियन लोग सुन रहे हैं तो कोई भी तो सूपरस्टार बनने के लिए जब खेसारी लाल यादो खुद सूपरस्टार बनने के लिए जेल तक जा सकते हैं और तो इन सब चीज़ों को आप एवाइड कीजिए, ऐसे ऐसे खराब गानों पे, किसी के माँ बहन के बारे में गाना हो, बेटी के बारे में गाना हो, आप लोग उस गाने को मत सुनिए मेरे बाई, उस वीडियो पे जादा से जादा डिसलाइक कीजिए, रिपोर्ट कीजिए, और वो सब से जादा बेटर है कि आप सुनिए ही नहीं, वैसे गाने को बस स्क्रॉल कर देजे उपर, बाकि सारा आपका भोश्पुरी क्लियर होते चला जाएगा, खेर ये कुछ फैक्ट था, जो आपके सामने रखना जरूरी था, जो लोग को सवाल जबाब कर रहे थे, हम हमारा सोशल मेडिया लिंक, यहाँ पर आके आप हमको फॉलो कर सकते हैं, आपका भाई राजन सिम्गुट, फिर मिलता है आपसे अगले वीडियो में, तब तक लिए दीजे इजाजत, नमस्कार